नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Sarkari Pariksha चैनल के इस current affairs सीरीज में। दोस्तों आज भी हम डिस्कस करेंगे current affairs के बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम से रिलेवेंट क्वेश्चंस को। वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो के डिस्कशन में जो भी पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट लगे उस पॉइंट को या उस जानकारी को याद करें, साथ में उसको नोट जरूर कर लिया करें, बिकॉज ये जानकारी आपको एग्जाम टाइम में बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हेल्प कर सकती है या इस जानकारी पे बेस्ड ही डायरेक्टली वहां पे सवाल पूछा जा सकता है, राइट। तो आप इसको नोट जरूर करें और एग्जाम टाइम में रिवाइज करके जरूर जाया करें। तो शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has launched dairy Sahakar scheme in Gujarat? Gujarat में डेयरी सहकार योजना किसने शुरू की है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है श्री नरेंद्र मोदी, श्री अमित शाह, श्री राजनाथ सिंह या श्री रामनाथ कोविंद। तो इस प्रश्न का सही ऑप्शन मैं आपको बता दूं, सही ऑप्शन यहाँ पे है श्री अमित शाह जी। श्री अमित शाह यानी कि केंद्रीय गृह मंत्री ने इस योजना को शुरू किया है। केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने इस योजना को शुरू किया है जिसका नाम है डेयरी सहकार। अच्छे से नाम याद कर लीजिए और इसके साथ यहाँ पे एक और नाम याद कर लीजिए एब्रिविएशन के फॉर्म में और फुल फॉर्म में भी। यहाँ पे एनसीडीसी नाम आप याद कर लें। इसी के तहत इस योजना को लॉन्च किया गया है, या यूं कह लें कि एनसीडीसी के तहत ही यहाँ पे इस योजना के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको पूरा किया जाना है, या इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए जो खाका तैयार किया जाना है, जो रूपरेखा तैयार की जानी है, वो एनसीडीसी ही तैयार करने वाला है, या राइट। तो आप यहाँ पे देखिए एनसीडीसी यानी कि जो नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसका फुल फॉर्म है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, वो इस योजना को एक तरीके से पूरा करने वाली है, मतलब इस योजना के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको पूरा करने वाली है, या यूं कह लें कि इस योजना के लिए जो फंडिंग प्रोवाइड की जानी है वो भी एनसीडीसी के माध्यम से ही प्रोवाइड की जानी है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीडीसी को भी आप इंडिविजुअली एक संस्था के रूप में अच्छे से पढ़ लें, इसका एक तरीके से फॉर्मेशन कब हुआ था, इसको फॉर्म करने का ऑब्जेक्टिव क्या रहा है, इसका अब तक का क्या रोल रहा है, ये सारे डिटेल पॉइंट जितने भी मुख्य संस्थान हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी संस्थान हैं, आपको उनको बारे में डिटेल में जरूर पढ़ना चाहिए। इनके बारे में भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता रहा है और आगे भी बनता रहेगा, राइट। तो एनसीडीसी को आप डिटेल में जरूर जान ले। रही बात इस योजना को समझने की, डेयरी सहकार योजना है क्या बेसिकली, तो जैसा कि आप नाम से ही समझ पा रहे हैं, डेयरी सहकार यानी कि इसमें डेयरी प्रोडक्ट्स या दुग्ध उत्पादन की बात की जानी है, या दुग्ध उत्पादन को कैसे बढ़ाया जाए, राइट। तो जी हाँ, यहाँ पे एनसीडीसी का बेसिकली फोकस यही रहेगा कि जो गोजाति है, मतलब कि गायों की जो ब्रीडिंग है या गायों, गायों की जो डिफरेंट ब्रीड्स हैं उनकी ब्रीडिंग में किस तरीके से सुधार किया जा सके या कौन सी नई ब्रीड लाई जाए ताकि मिल्क प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके। तो एक तरीके से गोजाति विकास, दूध की खरीद, उसका प्रसंस्करण, उसकी गुणवत्ता को इंश्योर करना या उसकी ब्रांडिंग, पैकेजिंग, उसका कॉमर्शलाइजेशन या उसका ट्रांसपोर्टेशन या दूध और दूध से बने उत्पादों का स्टोरेज, इन सब के टर्म में, इवन जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उसके एक्सपोर्ट के टर्म में भी एनसीडीसी इस योजना के तहत काम करने वाली है, इसकी रूपरेखा तैयार करने वाली है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको डिटेल में जरूर पढ़ लें। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और मैं आपको बता दूं, यहाँ पे डेयरी सहकार योजना जो है वो सेवेंटी फिफ्थ फाउंडेशन ईयर, अमूल के सेवेंटी फिफ्थ फाउंडेशन ईयर के उपलक्ष्य में लॉन्च किया गया है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है अमूल जी। तो अमूल यानी कि आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे अगर ये मालूम होगा या नहीं भी है तो आपको मालूम कर लेना चाहिए। अमूल सिर्फ एक ब्रांड नहीं है, अपने आप में एक पूरा इतिहास है, अपने आप में पूरा जो इंडिया में जो मिल्क एक तरीके से रिवोल्यूशन आया है, दुग्ध जो क्रांति आई है, उसमें अमूल का बहुत बड़ा योगदान है, राइट। तो अमूल क्या है बेसिकली, अमूल का मतलब है Anand milk union limited, right. तो इसकी स्थापना कैसे हुई थी, कौन से लोग शामिल थे और किस तरीके से ये एक हिस्टोरिकल पार्ट रहा है दुग्ध क्रांति लाने में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है अमूल को भी जानना और यहाँ पे एनसीडीसी को भी जानना, डेयरी सहकार योजना को भी जानना, इसके डिफरेंट पॉइंट्स को समझना, इसको याद करना। क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है, राइट। आप इसको डिटेल में जरूर पढ़ें। नाउ देखते हैं next question. In which district India's biggest aromatic garden has been developed? Bharat का सबसे बड़ा एरोमेटिक उद्यान किस जिले में विकसित किया गया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है हरिद्वार, चमोली, देहरादून या नैनीताल। तो सही ऑप्शन आप जान लें, यहाँ पे सही ऑप्शन यहाँ पे है नैनीताल जी। तो नैनीताल में यहाँ पे एक एरोमेटिक उद्यान लगाया गया है, उसको डेवलप किया गया है और इसको ओपन किया गया है, राइट। तो ये बिगेस्ट एरोमेटिक गार्डन है। बहुत अच्छे से आप यहाँ पे नाम याद कर लें जी, ये गार्डन है एरोमेटिक के टर्म में, मतलब कि इस गार्डन में जब आप घुसेंगे तो आपको सुगंध का एहसास होगा, डिफरेंट डिफरेंट सुगंध आपको मालूम पड़ेगी, आप इसको महसूस करेंगे। बिकॉज यहाँ पे एरोमेटिक का मतलब ही है कि जो सुगंधित पौधे हैं, सुगंधित जो वनस्पतियां हैं, वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी और डिफरेंट स्पीसीज आपको देखने को मिलेंगी, राइट। और इस गार्डन में खास बात यह है कि आपको यहाँ पे एट सेक्शंस मिलेंगे, मतलब कि इस पूरे गार्डन में जो सुगंधित वनस्पतियां हैं, पौधे हैं, उनकी एट कैटेगरी रखी गई, एट सेक्शन बनाया गया है। मतलब कि आपको यहाँ पे तुलसी वाटिका भी मिलेगी, जो एरोमेटिक लीव्स कैटेगरी में आने वाले पौधे हैं या वनस्पतियां वो भी मिलेंगी। लाइक अगर हम बात करें एरोमेटिक लीव्स के टर्म में तो लेमन बाम, रोजमेरी, कपूर या वेरियस मिंट जो फ्लेवर्स हैं जो या स्पीसीज हैं वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एरोमेटिक फ्लावर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। एरोमेटिक फ्लावर्स के बहुत सारे एग्जांपल्स हैं लाइक चमेली, मोगरा, रजनीगंधा, ये सारा आपको देखने को वहां मिल सकता है, राइट। और एरोमेटिक ट्रीज भी देखने को मिलेंगे लाइक चंदन, तो चंदन भी क्या है, एक एरोमेटिक ट्री है, राइट। और नीम, चमेली, ये सारे के सारे पौधे आपको वहां मिलेंगे और सब स्पीसीज की अपनी एक पर्टिकुलर फीचर है, सबकी अपनी एक क्वालिटी है, राइट। आप इसको डिटेल में जरूर पढ़ लें, इसमें कौन कौन से स्पीसीज रखी गई हैं, टोटल कितनी स्पीसीज रखी गई हैं, और बेसिकली एक तरीके से इसमें जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक तरीके से आपको देखने को मिलेगी वो आप एक उसको बाकायदा सेक्शन में ही नोट कर लें और उसको याद कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, राइट। नाउ देखते हैं next question.
A glacier in remote Antarctica has been named in honor of a city ahead of Glasgow Climate Convention. What is the name of this glacier? Glasgow जलवायु सम्मेलन में सुदूर अंटार्कटिका के एक glacier का नाम एक शहर के सम्मान में रखा गया है। तो इस glacier का नाम क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन गिवन है glasglow glacier, New York glacier, Agard glacier या अल्बनुस glacier. तो सही ऑप्शन मैं आपको बता दूं, सही ऑप्शन यहाँ पे है glasglow glacier. जी, तो glasglow glacier यहाँ पे नाम रखा गया है, अंटार्कटिका में एक glacier का नाम रखा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, अंटार्कटिका आपको मालूम होना चाहिए कि कॉन्टिनेंट है और ये कॉन्टिनेंट लगभग पूरा बर्फ से ही कवर्ड है। बड़ी मतलब बर्फ की मोटी चादरें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। बहुत सारे ग्लेशियर्स का मतलब मेरा यहाँ पे है कि आप अगर आप लिस्ट इसकी देखेंगे तो बहुत सारे वहाँ पे ग्लेशियर्स के नाम दिए गए हैं और इन सब का एक एरिया है, इन सब की अपनी एक मतलब कैरेक्टरिस्टिक है। आपको डिटेल में ये एक, एक तरीके से जरूर जाना चाहिए, समझना चाहिए कि एक्चुअली में ये जो कॉन्टिनेंट है वो कितना बड़ा है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, राइट। तो यहाँ पे glasglow glacier नाम रखा गया है glasglow शहर के सम्मान में, राइट। आपको मालूम होना चाहिए कि glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन स्टार्ट हो चुका है, राइट। और इस glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन में जो वर्ल्ड के लीडर्स हैं, मतलब कि वर्ल्ड के लगभग 120 लीडर्स इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, साथ में थाउजेंड्स डेलीगेट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, राइट। तो अपने आप में ये कन्वेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इस कन्वेंशन में क्लाइमेट चेंज को लेकर बहुत सारा डिस्कशन होना है, बहुत सारे पॉइंट्स रखे जाने हैं और बहुत सारा एक्शन प्लान भी एक तरीके से बनाया जाना है। मतलब कि अगर एक ढंग का एक्शन प्लान बनता है तो डेफिनेटली आने वाले समय में जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको रोकने में बहुत सारी मदद मिल सकती है। बिकॉज इसमें बहुत जो पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज हैं अगर वो एक कमिटमेंट रखती हैं कार्बन एमिशन को रिड्यूस करने के टर्म में तो जरूर ग्लोबल वार्मिंग में इसकी हेल्प मिल सकती है, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट कन्वेंशन है, इस कन्वेंशन को आपको डिटेल में जरूर पढ़ना है, याद करना है, नोट करना है, क्वेश्चन खूब पूछे जाने हैं, राइट। जैसा कि आपको मालूम होगा पेरिस क्लाइमेट कन्वेंशन पे खूब सवाल पूछे गए हैं और अभी भी पूछा जा रहा है, तो उसी तरीके से यहाँ पे glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन पे भी काफी सवाल बनने हैं। तो इसको आपको बहुत डिटेल में या इसका एक तरीके से बाकायदा आपको अलग से नोटबुक बना लेनी चाहिए, छोटी सी पतली सी, ताकि आपको वो सेपरेटली आपको सारे पॉइंट्स याद रहें, राइट। तो यहाँ पे बाकी जो ऑप्शंस देख रहे हैं इनमें से ये भी एक glacier है अंटार्कटिका में, ये भी एक glacier है अंटार्कटिका में, और ये ऐसे ही है, सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन ऐसे भी दे दिया जाता है, राइट। तो आप यहाँ पे glasglow glacier का नाम अच्छे से याद कर लें और आपको मालूम होना चाहिए कि यहाँ पे जो glasglow है वो एक city है स्कॉटलैंड में। जी, glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन जो है वो इस बार स्कॉटलैंड में हो रहा है। तो मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन को आपको डिटेल में पढ़ना है, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद रखना है और नोट भी जरूर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज मैं आपको बताऊं कि अभी हाल ही में ये देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी जानना है कि ये जो क्लाइमेट कन्वेंशन है वो कौन इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि ये यूएस का क्लाइमेट कन्वेंशन है, यानी कि यूएस का glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन है। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है because UN ने अभी अगस्त में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट जारी की थी और उस रिपोर्ट का नाम है code red for humanity, right. तो यूएन के द्वारा यहाँ पे एक रिपोर्ट जारी की गई थी कोड रेड फॉर ह्यूमैनिटी। बहुत अच्छी रिपोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, आपको इसको याद कर लेना चाहिए। क्वेश्चन इसके टर्म में भी बन सकता है, code red for humanity, right. तो इस रिपोर्ट के मुख्य बिंदु क्या हैं और इस रिपोर्ट में किन मुख्य बिंदुओं को फोकस किया गया है वो आपको डिटेल में जरूर पढ़ लेना चाहिए, याद कर लेना चाहिए। Because ये जो रिपोर्ट है मेनली ये बताती है कि किस तरीके से पूरी दुनिया समय से पहले ही गर्म हो रही है। मतलब कि साइंटिस्टों ने जो अनुमान लगाया था उस अनुमान से पहले भी पहले ही पूरी दुनिया वार्म हो रही है। तो अपने आप में बहुत ही अलार्मिंग है और बहुत ही सचेत करने वाली ये रिपोर्ट है। आपको डिटेल में इसको जरूर पढ़ना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट याद कर लेना चाहिए, राइट। और साथ में glasglow क्लाइमेट कन्वेंशन डिटेल में जरूर पढ़ें, राइट। नाउ देखते हैं next question. On November 1, 2021, the vegan community has celebrated World Vegan Day. What was the theme of this day? 1 November 2021 को शाकाहारी समुदाय ने विश्व शाकाहारी दिवस मनाया है। इस दिवस का विषय क्या था, राइट? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है, live with vegan, live with vegan foods, live vegan for less, live vegan for high, right. तो इनमें से सही ऑप्शन आप जान लें, सही ऑप्शन यहाँ पे है लाइव वेगन फॉर लेस। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से याद कर लें। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि एक नया एक तरीके से आपके लिए वर्ड हो सकता है वेगन जी, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में जरूर जान लेना चाहिए वेगन है क्या। जैसे आप जानते हो कि वेजिटेरियन होते हैं, नॉन वेजिटेरियन होते हैं, एगटेरियन होते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे एक नया शब्द आया है या एक नया चलन चला है जिसको बोला जाता है वेगन। अगर आपसे कोई पूछता है कि आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन हो या एगटेरियन हो, तो उसमें आप ये भी जोड़ सकते हैं कि आप वेगन हो, राइट। वेगन किसको बोला जाता है ये मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। जैसे आपको मालूम है कि वेजिटेरियन जनरली उनको बोला जाता है जो साग सब्जियां खाते हैं या आ, ए, मतलब कि जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उनको खाते उनको खाते हैं। मतलब कि साग सब्जियां डेयरी प्रोडक्ट्स को खाने वाले लोग को हम शाकाहारी बोलते हैं, और जो मीट वगैरह खाते हैं, चिकन खाते हैं, उनको हम नॉन वेजिटेरियन बोलते हैं, राइट। और एगटेरियन उनको बोला जाता है जो साग सब्जियों के खाने के साथ साथ अंडे भी खाते हैं, राइट। तो आपको ये बहुत क्लियर हो गया कि वेजिटेरियन क्या होता है, नॉन वेजिटेरियन क्या होता है और एगटेरियन क्या होता है। लेकिन वेगन जो है वो प्योरली सिर्फ और सिर्फ साग सब्जियों के भरोसे रहते हैं, अनाज के भरोसे रहते हैं, मतलब कि वो डेयरी प्रोडक्ट्स को भी कंज्यूम नहीं करते हैं, राइट। तो यही सिर्फ डिफरेंस है, मतलब कि वेगन में डेयरी प्रोडक्ट्स को एक्सक्लूड किया जाता है, राइट। तो सिर्फ यही फर्क है, आपको इसको अच्छे से याद कर लेना चाहिए दिमाग में, और कोई फर्क नहीं है। मतलब कि वेगन जो लोग होते हैं वो डेयरी प्रोडक्ट्स को कंज्यूम नहीं करते हैं, वो टोटली वेजिटेबल्स और जो अनाज है उसके ही भरोसे रहते हैं, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे वेगन कम्युनिटी ने इसको स्टार्ट किया था। कब स्टार्ट किया था या ये जो डे है वो कब से मनाया जा रहा है, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ। आप इसके स्टैटिक पॉइंट में जाएं और पता करें कि ये जो डे है या ये जो कम्युनिटी है, यहाँ जो बात की जा रही है वेगन कम्युनिटी, ये कम्युनिटी कहाँ से स्टार्ट हुई थी, कहाँ से इसका चलन हुआ था, ये आपको डिटेल में जरूर पढ़ना चाहिए, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम इंडिया में बात करें और जो एमिनेंट पर्सनालिटीज हैं उनके टर्म में बात करें तो महात्मा गांधी जो हैं वो कहीं हद तक बाद में वेगन को प्रमोट करने वाले बन गए थे। मतलब कि उन्होंने एक तरीके से जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उनको भी खाना छोड़ दिया था, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है वेगन कम्युनिटी को जानना या वेगन जो कल्चर है उसको समझना, आप इसको डिटेल में जरूर पढ़ सकते हैं। नाउ देखते हैं next question. Which state's chief minister has launched India's first FIFA football schools program for schools? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्कूलों के लिए भारत का पहला फीफा फुटबॉल स्कूल कार्यक्रम शुरू किया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है वेस्ट बंगाल, असम, उड़ीसा या उत्तर प्रदेश। तो सही उत्तर मैं आपको बता दूं, सही उत्तर यहाँ पे है उड़ीसा जी। तो उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री ने यहाँ पे पहला, इंडिया का पहला FIFA football schools programme launch किया है, राइट। आपको नाम अच्छे से याद कर लेना चाहिए, फीफा फुटबॉल स्कूल्स प्रोग्राम। तो आप देखिए यहाँ पे कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पे फीफा का नाम आया है तो यहाँ पे जो लॉन्चिंग हो रही है वो चीफ मिनिस्टर क्यों कर रहे हैं? तो देखिए ये राज्य की योजना नहीं है, बेसिकली ये जो फीफा फुटबॉल स्कूल्स प्रोग्राम है, यानी कि इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं एफ फोर एस, राइट। आप इसको थोड़ा से ऐसे भी समझ लें, ये ऐसे भी पूछा जा सकता है, यानी कि इसका मतलब है FIFA football schools programme, right. मतलब कि फीफा फुटबॉल फॉर स्कूल्स, ये है बेसिकली प्रोग्राम, इसका नाम है FIFA football for schools, FIFA football for schools, F four S, right. तो इस प्रोग्राम को ग्लोबल फुटबॉल फेडरेशन पूरे वैश्विक स्तर पे या विश्वव्यापी स्तर पे इस प्रोग्राम को चला रहा है, इस कार्यक्रम को चला रहा है। और इस प्रोग्राम को चलाने का मकसद ये है कि लगभग 700 मिलियन बच्चों की जो एजुकेशन है, उनका जो डेवलपमेंट है, उनका जो एम्पावरमेंट है, उसको जारी रखा जा सके, राइट। और इसको जारी रखने में खेल का बहुत अहम योगदान हो सकता है, राइट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है फीफा फुटबॉल स्कूल्स प्रोग्राम को जानना, समझना, और खास तौर पे फीफा फुटबॉल फॉर स्कूल जो प्रोग्राम है वर्ल्ड लेवल पे किस तरीके से इसको रखा गया है, इसकी जो लॉन्चिंग की गई है ग्लोबल फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा, वो किन बिंदुओं पर मेनली फोकस करके रखी गई है, वो जरूर आपको डिटेल में पढ़ लेनी चाहिए। क्वेश्चन बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट।
दोस्तों यही थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जरूर आपके आने वाले competitive exams के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोज आपसे मिस ना हो। और अगर आप सोशल मीडिया में फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हैं तो वहां पर भी आप हमको फॉलो करें ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे मिस ना हो। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा current affairs पढ़ना चाह रहे हैं तो आप हमारी साइट पे जाइए, वहां पे आपको daily current affairs दी जाती है। डिफरेंट फील्ड्स की जो न्यूज है वो आपको वहां पे पॉइंट वाइज दी जाती है ताकि आप उन पॉइंट्स को याद कर पाएँ, नोट कर पाएँ। और वो ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो बहुत ही एग्जाम्स स्पेसिफिक मतलब पॉइंट होते हैं, उन पॉइंट्स पे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो आपको जरूर पढ़ना चाहिए। वहाँ पे जाके उसको डिटेल में समझना चाहिए, याद करना चाहिए और उसकी नोट्स भी बाकायदा बना लेनी चाहिए ताकि एग्जाम टाइम में वो सारी जानकारी आपके लिए हेल्पफुल हो। तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a nice day, thank you.